कि नमस्कार कैपिटल टीबी उतरपदेश की स्पिसल स्टोरी देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ दिव्यासिंग यूपे के अलग-अलग जिलों से हैरान करने वाली खबर सामने आती है कभी मामला एंकाउंचर का होता है तो कभी मामला बुल्डोजर अक्षिन का होता है कभी जहाद की चौकाने वाली खबर सामने आती है तो कभी धर्मांत्रण का मामला सुर्क्यों में होता है रिस西मयोगी के टगड़े action की होती है लेकिन यूपी के और भी कई अधिकारी ऐसे हैं जो हमेशा किसी ना किसी वज़ा से सुर्ख्यों में बने रहते हैं जी हाँ आज बात करेंगे एक ऐसी ही धाकड महिला की अपने अक्शन से हमेशा चर्चाओं में बनी रहने वाली कानपूर की मेयर प्रमिला पांडी एक बार पर सुर्ख्यों में दरसल उनका एक वीडियो इस बार उन्हें सुर्ख्यों में लेकर आया है कानपूर मेयर प्रमिला पांडी ने मिटिंग में ऐसा गुसा दिखाया कि उनका वीडियो शुसल मीडिया पर वाइरल हो क्या फिर से चर्चा में कानपूर की धाकड मेयर मिटिंग में भड़ा कुठी मेयर प्रमिला पांडी अक्सर चर्चाव में रहने वाली कानपूर की मेर प्रमिला पांडे का एक वीडियो में एक अधिकारी पर फाईल फिकती नज़र आ रही है साथी साथ अभिनताओं को फटकार लगाती भी दिख रही है और अन्य विश्यों पर अधिकारियों की बैठक ले रही थी नाला सफाई में लापरवाही को लेकर मेर ने बैठक के दौरान लापरवाही पर नराज की चताई इस वीच जून 3 के अधिशासी अभियंता नानक चंद ने मार्च की रिपोर्ट दिखाई तो मेर ने गुस्से म मार्च की फाइल जून में दिखा रहे थे जिसके चलते मेर नाराज चुके और उन्होंने अपना आपाक को क्या मेर प्रमिला पांडी के मुताबिक जुस्तरीके से अधिकारी कह रहे थे कि 90% काम हो गया है मुझे तो नहीं लगता कि हुआ होगा स्वास्विभाग इंजीन नाले की सफाई नहीं हुई है कह रहे हैं कि जब तक अतिक रमण हटे का नहीं तब तक नाला सफाई नहीं पायगा जहनकारी के मूताबिक मेर ने सभी चे जोन खभएंताओं के साथ नाला सफाई की समिक्षा बैठक नगर निगम मुख्याली में बुलाई थी बैचक में मेर के सवाल पर भी अभियंता नाला सफाई के निरिक्षन के दरान की फोटो तक नहीं दिखा सके इस पर मेर ने कहा कि एक भी अभियंता दूप में मौके पर जाना जरूरी नहीं समझता सब एसी में बैट कर नौकरी कर रहे हैं इस बीच एक अभ्यांता ने मेर के रिपोर्ट मांगने पर उन्हें मार्च की रिपोर्ट दिखा दी मेर ने इस पर कड़ी नराज़की जताते वे कहा कि नाला सफाई का कारे मैं में शुरूआ और रिपोर्ट मार्च की दिखाई जारी है इस पर चिफ इंजीनर मनेश अवस्थी ने भी कड़ी नाराज़की व्यागा फिलाल मेर प्रमिला पांडे की नाराज़की वाला वीजो शुसलमीजया पर सुर्क्यां बटो रहा है बता दियें कि यह पहली बार नहीं है जब इस तरह से मेर साहिबा का गुस्सा देखने को मिला हूँ कई बार चर्चाओं में रह चुकी अपने धाकड अंदाज के लिए इससे पहले फरवरी दौजाद चौबीस की बात है नगर निगम कारेकार्णी शहर में काबिनेट के समान होती है लेकिन कुछ लोग शहर की काबिनेट में बैठ कर आव विवस्ता भी फैराती है और कुछ ऐसा ही है कोधारन कानपूर के पाश्चत महोदे बनेट जो की शहर की कारेकार्णी की बैठक के दरान नश्य की हालत में पहुँच के लिए कई आपत्ति जनक हरकती के जिसको लेकर विवाद भी बढ़ गया ऐसे में वहां मौझूद महिला पाश्चत भी असहर्च हो गई इसको लेकर कानपूर के बियर प्रमिला पांडे ने भी नाराज की जारी करते हुए पाश्चत को सक्त चेतावनी दरसल कारेकार्णी की से अलग बिठा दिया गया इस मामले को लेकर मेर प्रमिला पांडे भी पूरी तरह से बढ़क गए इस घटना का वीजो शुसल मीजा पर तेजी से वायरत हुआ था पार्शन ने हद तब कर दी जब समीती कक्ष में हो रही कारेकार्णी की बैठक से बाहर निकले और महिला पार्शन कक्ष में गुज गये इस घटना को लेकर प्रमिला पांडे ने बताया कि पार्शन को चिताओनी दी गई है कि दोबारा इस तरह की हरकत पर उन्हें सदन से भी निसकासित किया चाएगा बता दे कि कानकूर नगर निगम में बजट को लेकर बैठक थी और इस दौ पर बुलाई गई बैठक पाश्रक की हरकत पर सिमठ कर रह गए इसको लेकर महापूर काफी चाता गुस्से में ना चलाए कि कानपूर की मेर प्रमिला पांडे भी अपने हनकदार और दबंग रवय को लेकर अक्सर चर्चा में बनी रहती हैं ऐसे पहले 16 जून 2023 की बाते च नाश्ता भी लटा दिया मेट्रो और वन्विभाग के अफसर एक घंटे तक अपना पसीना पोश्ट दे रहें जिलावानी की अधिकारी ने जब कहा कि जो पेर काटे गए हैं उसके बाद फिर शहर में ही लगाएंगे और घरों के बाहर पड़े जो तन्ने है चल उठा दि दिक्कत हो रही थी असुविदा हो रही थी शिकायक महापौर प्रमिला पांडे तक पहुंची तो उन्होंने यूपी मेट्रो रेल कॉर्परेशन नगर निगम और वानी की अधिकारियों को बैचक के लिए बुला नगर निगम मुख्यालों में बादचीत के दुरान अपसर मोहित बंसल और ब्रिजिश वर्मा बोले कि जुही पूल से नबस्ता तक एक सौठार पे काटे गए थे इसके वज़ में वन विभाग को तीस लाख रुपए उपलब्द भी करा दिए इस पर महापौर ने मेच्रू अधिकारियों से कहा कि जब जुही पूल से नब कि किसी कीमत पर सहन नहीं होगी एक तरह से सरकार की छवी धुमिल कर रहे हो क्योंकि पर्यावरन और स्वक्षता सरकार की पहली प्रात्मिक्ता है जिसके बाद से मेच्रों अफसरों ने तरक दिया कि वन विभाग नहीं पेड़ों का आकलन कर अवद कराया था इसके आधार का पारा जुठाओ और ज्यादा आयों क्या और बुरे कि जुही से नवस्ता की बीच पेड़ काटे गया और उन्हें घाटमपुर में क्यों लगाया जा रहा है एक पेड़ काटने के बदले 10 लगाने होते हैं और इस हिसाब से 1180 लगाने चाहिए शहर में काटे गए पेड 10 मीटर जगर छोड़े जाने के सवाल पूछने पर मेच्रो अपसरों ने कहा कि टेंडर कराकर उसका सुंदरी करण कराया चाहेगा वही नुवंबर 2023 की बात है चाहां कानपूर में एक ऐसा मामला सामने आया कि सडक बनने के बाद खोद दिख रही रिपेर के नाम पर अधि बासियों की शकाय महापौर पहुंची सडक खोदने पर महापौर प्रमिला पांडिप भड़क उछी निरेक्षन के बाद उन्हेंने जून पूर के अधिशासी अभ्यांता आरके तिवारी को अपने कार्याले बुला लिया वहां की फाइल देखने के बाद गुस्से में उ अगर रिपएर किया जाता तो कम पैसा फटशकर यह पूरी तरह सरकार के धन की बर्बादी कि जा रही हैं जिसने सडक का बजट बनाया रहे बजट नई सडक का है और जिस सड़क के लिए बजफ बनाय गया है उस सडक को आपने डेखा लोट को बजट पास करा दिया किस ने कहा था बजट पास कराने के बताओ जब मिटिंग में कहा था कि देपावली तक शहर में कोई सड़क नहीं खोदी जाएगी तो कैसे सड़क खोद दी गई इसके लावा नगर आयुक्त शिव चनपा जीन को भुला कर सड़की खुदाई करवाने पर अपनी कड़ी नराज़की भी जायती है तो इस तरह से समय समय पर उनके तगड़े अक्शन चर्चा का विसे रहते हैं इतना है नहीं साथ में काम करने वाले अधिकारियों के भी हालत खराब रहते हैं इस स्विस्वल स्टोरी में फलाल करता ही देखते रहें कापेटल वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हां बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुनने के लि